Hi friends, मैं प्रिया और स्वागत है आपका मेरे priya food Channel पर। आज मैं खिचड़ी की रेसिपी लेके आई हूँ। खिचड़ी बनाना तो हर किसी को आता है, लेकिन आज इसको हम बनाएंगे अपने तरीके से, दाल चावल और पानी की सही मात्रा के साथ, मतलब एकदम परफेक्ट मेज़रमेंट के साथ। तो चलिए इस खिचड़ी को हम बनाना स्टार्ट करते हैं। तो खिचड़ी बनाने के लिए हमने एक कटोरी मूंग की दाल ली है और सेम इसी कटोरी से हम एक कटोरी चावल लेंगे। तो आप चाहें तो आप इसमें मसूर की दाल या उड़द की दाल को भी ऐड कर सकते हैं, कई दालों को मिक्स करके भी आप ये खिचड़ी बना सकते हैं। लेकिन जब भी हम खिचड़ी बनाएं तो जो छोटे वाले चावल होते हैं हम उसका इस्तेमाल करके बनाएं तो हमारी जो खिचड़ी वो बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो हमने ये जो चावल यूज़ किया है बहुत ही छोटे साइज़ का जो चावल होता है वो वाला यूज़ किया है। अब इसको मिक्स करके और इसको हम पानी से धुल लेंगे। इस दाल को मतलब जो खिचड़ी है इसको हमें भिगो के दाल और चावल को नहीं रखना है, इंस्टेंट ही हम बना लेंगे। और इधर हमारा कुकर भी गर्म हो रहा है। तो अब इसमें हम डालते हैं सरसों का तेल। तो ये हमने चार बड़े चम्मच सरसों के तेल लिए हैं। तो आप इसको सरसों के तेल में ये खिचड़ी बनाएं, बहुत ही टेस्टी बनेगी। और एक चम्मच जीरा डाल दिया है, इसको हल्का सा चटकने देते हैं। फिर इसमें हम डालते हैं ये बारीक कटा हुआ लहसुन और ग्रेट किया हुआ अदरक। आप चाहें तो आप इसके टुकड़े भी करके डाल सकते हैं, लेकिन ऐसे इसका फ्लेवर काफ़ी अच्छा आएगा। खिचड़ी में हमने प्याज का इस्तेमाल नहीं किया है, लेकिन अगर आप प्याज खाते हैं तो आप प्याज को भी इसमें ऐड कर सकते हैं। तो अब इसको हम हल्का सा भून लेते हैं। तो एक से दो मिनट हम इसको भून लेते हैं। और इधर सब्जियों में हमने लिया है आलू, टमाटर, मटर और गोभी। तो आप चाहें तो आप इसमें और भी सब्जियां ऐड कर सकते हैं, जैसे बीन्स है, गाजर है। खिचड़ी में आप ये सारी सब्जियां ऐड करके बनाएं, बहुत ही टेस्टी खिचड़ी बनेगी। और इस खिचड़ी में हम बहुत ज़्यादा मसालों का यूज़ नहीं करेंगे। और ये हमने थोड़ी सी हींग डाली है, लहसुन के पहले आप हींग डालिए, मैंने ये थोड़ा सा लास्ट में डाल दिया है। अब इसमें मटर डाल देते हैं और ये जो कटी हुई सब्जियां हैं इसको हम इसमें ऐड कर लेंगे और उसके बाद इसको हम एक मिनट के लिए भून लेते हैं। हल्दी पाउडर डाल के इसको मिक्स करेंगे और गैस का फ्लेम इस समय हमने हाई ही रखा है। तो सारी सब्जियों को हम बस एक से दो मिनट के लिए इसको भून लेते हैं। फिर इसमें हम ऐड करेंगे जो दाल और चावल को हमने धुल के रखा हुआ है। तो दाल चावल को हमने भिगो के पहले से नहीं रखा है। आप चाहें तो अगर आपको थोड़ी जल्दी हो तो इसको थोड़ा सा पहले आप भिगो के रख सकते हैं दस पंद्रह मिनट के लिए। तो अब इसको चावल को भी हम इसमें ऐड कर देंगे और मिक्स करेंगे। और अब डालते हैं हम लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर। अब इसको मिक्स कर देते हैं। वैसे इसमें बहुत ज़्यादा हमें कोई भी मसाले नहीं डालने हैं, सिर्फ हमने लाल मिर्च पाउडर, धनिया का मसाला डाला है। अब डालते हैं हम इसमें पानी। तो यहाँ पे हमने एक कटोरी दाल और एक कटोरी चावल लिया था, तो सेम उसी कटोरी से हम इसमें सात कटोरी पानी डालेंगे। पानी का ये मेज़रमेंट ज़रूर आप ध्यान में रखिएगा। एक कटोरी दाल चावल है तो उसके लिए हम सात कटोरी लेंगे। अगर आपको खिचड़ी थोड़ी पतली नहीं पसंद हो तो आप छः छः कटोरी पानी डालें। और ये हमने जो है हरी मिर्च ली है, तो इसको हमने बड़े टुकड़ों में कट किया है। अब इसमें डाल देते हैं नमक और एक चम्मच गरम मसाला। तो ये छोटा चम्मच हमने गरम मसाला लिया है। अब इसको मिक्स करके और इसका ढक्कन हम लगा देंगे और मीडियम फ्लेम पे हम इसमें चार सीटी लगाएंगे। ये थोड़ी सी हमने धनिया पत्ती डाल दी है, इससे जो इसका खुशबू है खिचड़ी की बहुत ही अच्छी आएगी। तो बस इसको मिक्स करेंगे और इसका ढक्कन लगा के मीडियम फ्लेम पे चार सीटी लगाएंगे हम।
तो ये खिचड़ी बनाने का जो तरीका है वो बहुत ही ईजी है, लेकिन इसकी जो मेज़रमेंट है उसको आप ध्यान में रखिएगा। तो ये देखिए चार सीटी के बाद इसका गैस निकल गया है। तो आप देख सकते हैं खिचड़ी का जो टेक्सचर है वो बिल्कुल परफेक्ट है। हमने इसमें सात कटोरी पानी डाला था। तो आप दाल और चावल को जिस बर्तन से माप करें सेम उसी बर्तन से पानी डालें, आपकी खिचड़ी बहुत ही परफेक्ट बनेगी। तो थोड़ा सा हम इसमें कटा हुआ धनिया डाल देते हैं और इसको मिक्स कर देते हैं। तो ये खिचड़ी आप देख सकते हैं बिल्कुल जो है गली नहीं है। तो ये देखिए बिल्कुल दाल और चावल आपको साफ दिखाई दे रहे होंगे, ये नहीं कि हलवा बन गया है। उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी ये सिंपल सी खिचड़ी की रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। तो इस खिचड़ी को आप दही या चटनी किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो इस खिचड़ी को हम टमाटर की चटनी के साथ सर्व कर रहे हैं और लास्ट में हम इसमें डालेंगे एक चम्मच देसी घी, क्योंकि देसी घी डालने से खिचड़ी का जो टेस्ट है वो बहुत ही बढ़िया आएगा। तो ये हमारे तरीके से बनी खिचड़ी की रेसिपी आपको कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। बहुत ही सिंपल है लेकिन बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी है। तो thanks for watching my video. मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।